हेलो स्टुडेंट्स इडिज विनोधाचारी है लास्ट टाइम हमने पढ़ा प्रोपिजिशन आफ एरर्स हमें पता है जब भी तोई मेजरेमेंट होती है तो उसमें एरर जरूर आते हैं और रजल्ट्स में एरर यदि अमारी फिजिरल में हो डिफरेंस टे रूप में रोप में हो यह व हो एर्र तया से प्रोपिजिन होता है अधेर अग्रेल अ में थोड़ा सा यह पता होना चाहिए मानलो मारे बास्क्रेदिल टौन्टिटी है यह जिस्टो ए अट आशी है जिस्ठी मेजरमेंट होनी है है यह 이거 यह वाखे आब इसमीर मिजर्मेंट होह सकता है बहुत सारी अब्जर्वेशन हो A1, पहली रेडिन आई, A1, A2, A3, येस, फिर हमने उस्टी TRUE VALUE नहीं है, उस्टी टैसे नहीं है, TRUE VALUE और TRUE VALUE और मीन VALUE भी वोलते हैं, ये याद रठेने हम TRUE VALUE और मीन VALUE एक होती है और वो टैसे निटालते हैं कि जतनी और अंसरा टो जोड़ दिया जाता है और में ता ऐसे ही लिया जाता ना इब्रेज जतनी रगिगत अब यह गालो ब्यरुज और यह अंसे डिवाइड हो जाता है कि उससे लिख आ Absolute Error in the First Observation is, बताईए, हमारा आया था Am-A1, याद दीजिए, True Value में से पहली रीडिन की रीडिन की रीडिन थी थी, Absolute Error in Reading 2, Am-A2, उस्ते बाद हमने Mean Absolute Error ने डाला था, Mean Absolute Error, और Mean Absolute Error लेते टाइम हमने, यह हमारा जो Absolute Error आया था ना पहली रीडिन में, पहली Observation वाला इस्ता Mean लिया था हमने, इस्ता मतलब यह हुआ, चाहे यह Value Positive आए, चाहे यह Narrative आए, जब भी निका Mean लेना है, Mean Absolute Error लेना है, तो यह सारी Value चैसी लेनी है, Inter-Modulus लेना है, Inter-Modulus हमने तैसा लेना है, सिरफ Positive ही लेना है, यह बाद हमने ध्यान रशनी है, हमारे मतलब दी बात है, यह Mean Absolute Error जब निकाल लेने हैं, उस्ते बाद हमने निकाल ला था, Relative Error, Yes, Relative Error, Relative Error याद दीजिए, त्या आया था हमारा, हमारा Relative Error दिया था, पताईए, हमने Divide दिया था, True Value को Divide दिया था, तिस से Mean Absolute Error से, यह यह लोग, Absolute Error से हमने Divide दिया था, और Relative Error को, जब हमने, Relative Error को, जब हमने 100 से Multiply दिया था, तो हमारे पास इर नया आया आया था, Percentage Error, Percentage Error, Yes, इस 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 इन बात और हमें याद रखनी है, हमने यह भी याद रखना है थी यदि हमारी फिजिटल क्वांटिटी एक, ए और बी ते सम्के रूप में हो, तो उन ता जो Relative Error आयरा, वो Relative, यह हमारा जो Absolute Error आयरा, वो Absolute Error इन एक्स, इस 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 ट्वल्टू, Absolute Error इन ए, प्लस माइनस Absolute Error इन बी, Similarly, यदि एक्स ब्राबर ए माइनस बी होता, तब भी हमारा Absolute Error आपस में जोड़ा जाए रहा है, जब हमारी जो रजल्ट है, वो, फिजिटल ट्वान्टिटी इस सम या डिफरेंस के रूप में आता है, तो हम Absolute Error लेते हैं, और जब वह है, प्रोड़क्ट या फिर, डिविजन, या फिर, पावर के रूप में आया था, तो हमारे पास Absolute Error नहीं आया था, हमारे पास जो पिच्चर में आये थे, वो आये थे, Relative Error, इस ता दूसरा नाम भी हमने लिठा था, Fractional Error, येस, और बाद में आया था, हमारे पास, Percentage Error, ये Error, ये दोनों Error हमने तब निडाले थे, यदि असी थी, यदि हमारी जो Situation थी, इसी थी, और इन दोनों सिच्च्वेशन में हम Absolute Éror पहले निडाल लेते हो, निडाल दो ये भी जाते हैं, पर यहाँ Absolute Éror में ही हमें पता चला था, और चलिए, Anyway, सुरू ड़ते हैं हमारी पहली Problem लेते हैं, यह हमारा previous knowledge है जो हमें अपनी जो पढ़ा है जो lesson हमने पढ़ा है उसमें हमने ये चीज़ें पढ़ी आज जो problem हमने उसने हमें दी है हमारी problem है we measure the time period of oscillation of a simple pendulum we measure the time period of a simple pendulum simple pendulum in successive measurement successive in successive measurements measurements हुई है दो चार दस the observation for time period the observations for time periods are yes observation है हमारी जो हमारा time period है simple pendulum रभ वो है 2.63S पहली बो observation है दूसरी है 2.5S सटिन थर्ड वन 2.42S यस फूर्थ वन 2.71S and the last one 2.80S calculate the absolute error relative error and percentage error absolute error relative error and percentage error problem physics में एर बात बोली जाती है the problem is to understand the problem अब पहले दो अमने अपनी problem समझे नहीं है यदि हमें problem समझा आजी तो हमारा 50% से ज़्यादा time हुआ yes we measure the time period of a simple pendulum in a experiment in a experiment in successive measurements the observation for time periods are 2.63S it is as not the 8 second 2.5S yes यह आया हमारे पास the measurement the measured value of time period are चलो शुरू रड़ते हैं the measured value of time periods are are malium कुनसी value है वही T1 पहली है पहली observation value रहिए नाम रख्ठाम T2 2.5S yes third observation 2.42S T4 2.71S T5 2.80S यह हमारे पास observation आई है अब सबसे पहले ज्यार दा रहें हम याद जीजिए हमारी ठेओरिया में रख्ठी है जी हमारे पास value दी A1 A2 A3 अब जी बार value है T1 T2 T3 इसलिए हमने ज्यार निदालना पड़े रहा true value of the time period true value दो दूसरा नाम ज्या देते हम mean value the true value or mean value of time period T TG true value या mean value निदाली है कैसे निदाली है आर्थमेटीर mean लेना पड़े रहा Tm is equal to T1 प्लस T2 प्लस T3 प्लस T4 प्लस T5 कितने हैं ये 5 ही है ना तो 5 जोड दिये जोड येन सब दो चलिए 2.63 प्लस 2.56 प्लस 2.42 प्लस 2.71 प्लस 2.80 येस डिवाइड वाए फाइव टोटल इतना है रहा 13.12 13.12 येस और यह हुआ फाइड से डिवाइड होगा और हमारे पास true value इतनी आई हमारे पास true value आई 2.624 2.624 और इस्टों हमने दो डिजिट तर दिया है ना हमारे सारे ये देशे में भी दो दसमला दो दसमला स्थानों तर रहा जलता है हमारे पास two decimal points तर है तो हमने इस्टों ऐसे तर लिया 2.62 सेटिन हमारी त्याई ये ऐसे ही लिख लेते हैं ये दीजिए ये हमारी true value आई है ये हमारी true value आई है अब त्यार अरना है भाई true value आई true value से चाहिए हमें absolute error तो absolute error कौन सी reading में पहली reading में absolute error in first reading error in first observation क्या नाम रठे ने delta T1 कैसे आई रहा बताईए कैसे आई रहा T true value TM minus first value TM इतना आपका 2.62 minus पहली value 2.63 result जाया minus 0.01 आया ना इतना सेटिन आया है भई चलो जी absolute error in satin observation true value कितनी है 2.62 minus 2.56 अब जी बार कितनी आई plus जीरो पॉइंट 0.06 0.06 फिर जाया मारे पास delta T3 delta T3 समझा रहा है delta T3 है absolute error in absolute error in third observation हमें absolute error नी टालना पूरी measurement right means हमें mean absolute error नी टालना आप पहले हर observation पापॉइंट अब हमारे पास आया 2.62 minus third है मारे पास 2.42 और यह बचा 0.02 0.02 yes 0.20 आप चोथी observation में value नी टालिए चोथी observation में हमारे पास value आई है 2.62 minus 1234 2.71 2.71 तब तीतना बनाया आपने 0.09 0.09 और तीस्टा minus अब लास्ट में हमारे पास observation जो बची है नुमेरी डल्स शुरू में आराम से टरने हैं उस्ते बाद एड़ बार प्रेट्टिस हो गई तो यह अपने आप स्पीड में आ जाए ने 2.62 अराम से द्यान से और minus 2.80 तो जीतना आया आपके पास देखिए minus 0.18 minus 0.18 अब यह देखिए हमारे पास जो पहले ही value आई है वो आई है minus 0.1 दूसरी आई है 0.06 तीसरी आई है 0.20 और फिर आई है हमारे पास minus 0.09 0.09 अब यह value और last में हमारे पास आई है minus 0.18 अब यह value हमने देखिए अरना इन सब दो mean absolute error यह absolute error पहली डिडिन में दूसरी में तीसरी में चोती में पांची में अब हमें चाहिए mean error उसने हमसे पूछा था absolute error इड मिन्स उसे चाहिए mean absolute error mean absolute error पूरी measurement रहा mean absolute error mean absolute error आई रहा delta of t1 उसना modulus हमने सिरफ सारी value जो है वो positive ही लेनी है उन्टा magnitude लेना है यह मैंने जो मोडलस यह जो उपर निशान लड़ाया हमने टीसी x यह उपर यदी हमने ऐसा लड़ा दिया है इस्टा मतलब यह x यह x टी value सारी ही हमने positive लेनी है तो अब लीठीन सब दो और फिर कितने से divide हो रहा है mean लिया ना mean absolute error सारे error जोड़े पांच बार यह error जोड़े हैं और फिर 5 से divide हुआ और हमारे पास आया 0.01 प्लस 0.06 प्लस 0.20 प्लस 0.09 प्लस 0.18 और divide by 5 और यह हुआ 7, 27, 36, 27, 9, 36, 50 0.54 divide by 5 और अब हमारे पास यह आजा 0.1459 यह 0.11 तर लेते हैं यह हमारे पास आजा mean absolute error जीरो पॉइंट जो mean absolute error हमारे पास आया mean absolute error अब यह देखिए अब यदि आपको अपनी measurement का absolute error भी पता है हमें अपनी measurement का क्या पता है mean absolute error भी पता है और हमें उस्ता true value भी पता है तो result कैसे आए रहा result for time period याद रीजिए result for time period ये लिए result याद रीजिए हमारे हमें ऐसे बोलते हैं देखिए a plus minus delta a ऐसी होता था ना यह होता था हमारा plus a plus और a यहां हमारे पास जो true value है वो है tm और यह है delta t true value तो हमारे पास जो result आए रहा वो आए रहा true value plus minus delta t और यह ओड़ा 2.62 plus minus 0.11 और यह सारा ही हमारा ऐसार अब यदि यह value हमारी plus है तो it means हमारे पास जो value आए रही जीरो इतनी है ना और यदि यह minus है तब हमारे पास आए रहा one one two point five two point five अब यह देखिए हमारा जो result है वो चीसमें लाइट अरे रहे रहा अब यह देखिए इस्टा मतलब हमारी value जो आएंडी वो टैसी आएंडी two point seven one three two point five one के बीच में आती रही देघिए the result is lies between result is lies between यह रजल्ट इस्ट बीच में लाइड अधिने से इतने में लाइड अधिन दी लाइड विट्वीन 2.732 2.51 उस्ते बाद अडली प्रोब्लम हमारी है प्रोब्लम नहीं इस्टा भी तो एज यह वो बचा हुआ है आपने अबस्लूट अरर लिया अब इस्टा रिलेटिव एर इन दिस मेंजरमेंट रिलेटिव एरर फोर्मूला याद जीकिन याथ हमारा हमारा फोर्मूला था एबसलूट अरर मीन अबसलूट अरर थीओरी से ही नुमेरिकल आएंगे मीन अबसलूट एर डिवाइड वाइड जिदी ट्रील वैलू अब देरिए हमारा जो एरर आया है मीन अबसलूट चितना आया हमारा प्लास माइनस 0.0.11 and divide by true value इतनी आई है 2.62 इसको आपने water ना है cancel out तीजिए और हमारे पास जो result आया हुआ है प्लास माइनस कितना result आया हुआ है प्लास माइनस 0.041 0.041 हमारे पास ये relative error आया है और यदी अब ये देखिए यदी इस्टो अब हम उसने हम से ये भी पूछा था ना कि आप percentage error भी बताईए यस percentage error percentage error प्रसेंटेज error फोर्मूला याद दीजिए relative error तो जब 100 से multiply हो जाता है तो हमारे पास percentage error आ जाता है और हमारे पास आया plus minus 0.041 into 100 और ये आया plus minus 4.1% 4.1% तो आप हमारे पास क्या हुआ दो digit 100 से दर आ रहे ना ये 100 जैसे multiply हुआ दो हुए तो हमारे पास जो percentage error आया है वो आया 4.1% आप अरली प्रोब्लम हम लेते हैं जब भी हमने प्रोब्लम पढ़नी है तो हमें ये ध्यान रखना है कि हमें पहले उसकी theory clear होनी चाहिए theory से ही numerical होड़ रहा हमारा हमारी अरली प्रोब्लम जो दिवी है उसमें दो बोडी टा टेंपरेचर उनोंने मेजर दिया हुआ हम देखते हैं दा टेंपरेचर आफ टू बोडी इस डिटेंपरेचर आफ टू बोडी इस आर मैजर्ड विद्धी हैल्प आफ थर्मामेटर विद्धी हैल्प आफ थर्मामेटर और फाउन तू बी आफ फाउन तू बी टी बन आण टी टू यह दो वेल्यू दिया है हमारी है 20 डिली चल्सियस प्लस माइनस 0.5 डिली अच्छरी और टी टू जो दिया हुआ हमें वो दिया हुआ है 50 डिली चल्सियस प्लस माइनस 0.5 डिली और उसने हमारे से पुछा दिया है उसने पुछा टल्पुलेट दा टेंपरेचर दिफरेंस विद आरर टेंपरेचर डिफरेंस विद आरर ये पुछा उसने हमें इन दो आपकी बोड़ी जो है वो दो बार टेंपरेचर पे थी और दोनों टेंपरेचर तो आपने नाप लिया है और इरबार टीफन है इरबार टीटू है अब आप ये बताईए दोनों में टेंपरेचर डिफरेंस ठितना है इड भी इंस हमें हमारे पास बणा टेंपरेचर डिफरेंस इस टीटू मैनस ट्म याद दीजिए यह वो प्रोब्लम हुई थी हमारा रजल्ट जो है वो ए माइनस बीट यह रूप में है दा सब्ट्रेशन आफ टू फीजिटल क्वांटिटी जे तंसेप्ट हमारा ट्लियर है ती दो फीजिटल क्वांटिटी है मारे पास टीवन और टीटू दोनों ही टेंप लेकर के सीधी किफरेंस टी तरहें है चलिए पहले हम टेमपरेचर दिफरेंस लेते हैं तो को सिब्सक्राइब हम उन्दों हमने शों संदोय टीटो टीवन चर्षन और पहले हम दियाता है टीटो retro दिवन्टी जो रिए वि else यह वह पास 이야기 देडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडिडि जाद जीजी अपना फोर्मूला Maximum Error in difference. Maximum Error in difference. इसलिए त्यों टी उसने बताया है जब T1 की मैजरमेंट हुई उस समय Absolute Error इतना आता है. और जब T2D वह हुई मैजरमेंट तो Absolute Error इतना आता है. इस्ता मतलब यह वा त्यूसने Absolute Error भी दिया हुआ है, इस्ट अबसलूट अर्वी दिया हुआ है और हमें याद है कि जब इस्ट अबसलूट अरर अमने निटाला था तो दो नोड़े अरर को जोड दिया था यहीं टाम हमने यहां तरना है Maximum Error in Difference Maximum Absolute Error in Difference Maximum Absolute Error in Difference हमारे Difference में Maximum Absolute Error टी तना है Maximum Absolute Error in T1 plus Maximum Absolute Error in in T2 और T1 दा 0.5 plus minus 0.5 और उस्टा plus minus 0.5 और चीतना हुआ 0.5 और 0.5 0.5 ना मतला बाद हा तो plus minus चीतना हुआ याद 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 योड जूड जूड ये 1 डिरी चल्सिया तो हमारा रजल्ट त्या हुआ अब येस बताईए रजल्ट क्या हुआ हुआ हमारा रजल्ट हुआ उसलिछी ये डेठा और देखते ही हमें पता चला थिहा यहां फिजिरल क्वांटिटी जडा सब्टेक्शन है तो बाद जाegen इव पताचला में दिए फिजिरल क्वांटिटीज अँसब्रेक्शन हाँ हम ठीत हमारा पांते से हुआ आसानों है ले नेट्स प्रोब्लम हमारे पास जो है वह रिजिस्टेंस टी प्रोब्लम दी हुई है रिजिस्टेंस पड़े है आपने प्रतिरोध सिंपल सीएट प्रोब्लम है वो दियो ही है आपने टू रिजिस्टेंस टू रिजिस्टेंस प्रतिरोध प्रोब्लते हैं टू रिजिस्टेंस आरवन और आरवन ती वेल्यू है वमारे पास 200 प्लस माइनस 200 प्लस माइनस 3 ओम यह देजिए ओम रिजिसान ऐसे बोल देते हैं ना यह अमारा आरवन इतना है आरवन तू रिजिस्टेंस इज आरवन और आरवन और तू और जो आरवन तू है वो है यह है और यह स्टाविसलू टैरर है सिमिलरली आरव तू रिवेल्यू यह है और इस्टाविसलू टैरर है आप उसने बोला टू रजिस्टेंस इज आरवन और आरवन और तू और जोएंड इन सीरीज what will be the total value total value or effective value effective value of resistance कि इन दा सर्टिट पुड़े राएड हमारे बास दो रजिस्टेंस है आरवन और और तू यह आरवन है यह आरवन और तू है जो सिरीज में जोड़े है आरवन डिवेल्यू भी पता है आपको और विद अबसलूट एरर पता है यहां भी हमें पता है अब वोग पूछरा ह में इचिँ टॉटल वोड़े तना बनेगा ओर तो तूटल याद ढीजिये जब हमारे प्रति रोज सीरीज में आते हैं स्रीणी टंश में आ है हमारा रंसाइब दियो हादी हमारा रजल्ट जो है दो फीजिटल ट्वांटी जटे सम ते रूप में है प्रोपीरेशन ओफ एर इंस प्रोपीरेशन ओफ एर इन शम तो हम रज चीजिटी विल्यू निकाल देने र हमारे पास हां और फिर डेल्टा निगाल देए यह जकतने में यह प्रोपीरेशन धिल्म और खोर में झाए अब यकालते हैं इसका चीजिटी च्रूट अबसोलूट अरर एन रहा प्लस अबसोलूट अरर इन आर इन जितना प्लस माइनस थ्ली और उसे में प्लस माइनस टू तो हमारा रजल दाया प्लस माइनस फाइव ओम तो हमारा जो सलूट आरर आया है वो आया है प्लस माइनस 5 ओम अब टोटल रजल्ट कितना है रजल्ट 4 कि इफटिव रजिस्टेंट्स और रस इज इट्वल तू अब अमरे पास यह आया इफटिव रजिस्टेंट्स कितना है अब हमारे पास आया 500 तो वह वैसे आए रहा 500 और प्लस माइनस कितना रहे रहा 5 यह हमारा इफेक्टिव रजिस्टेंस आया यह क्या चीज है यह वेल्यू है और यह उसमें यह हमारा इतना यह तो आपने अब यह देखिए हमने जब भी नुमेरिकल पढ़ना है तो नुमेरि यूज हो रहा है जहां इरवार हमें यह पता चला तीस में कौन सा टंसेफ्ट यूज हो रहा है उस्टे बाद हमारे हमें कोई प्रोब्लम नहीं आएगी तो चलिए आदे प्रोब्लम लेते हैं हमारी प्रोब्लम है टू बोडी जो ओफ मासीज टू बोडी अफ मासीज फिफ्टीन प्वाइट सिट्स प्लस मीनस जिरो प्वाइट टू द्रैंड ये पहली बोडी तरह मास है and 30 23.9 plus minus 0.3 are put in a bag in a bag of negligible negligible ज्या होता है सुन्य रिवर आज़ बर नेरलीजिवल जिस्टों इरिनोर किया जा सरी of नेरलीजिवल मास हमारे पास इर बैर में दो मास ही जमने डाले हैं ये पहले बाला मैसी इस्टों M1 मान लिया हमने और ये हमारा M2 M1 और M2 तो ये ठैली में डाला है और जो ठैली है उसका मास जो है नारे बराबर है अब उसने पुछा है what is the total मास of the bag बैर टोटल मास इतना हो रहा बताईए इतना हो रहा टोटल बैर मास हो रहा M1 प्लस M2 ये तो रजल्टा है रहा M1 प्लस M2 और इसमें डैल्टा M1 प्लस डैल्टा M2 से हम उस्टा absolute error निटालें चो ये हमारा टंसेप्ट है A प्लस B वाला कंसेप्ट यूज हुआ है चलो बाद में देखते हैं और इस अरली प्रोब्लम भी लेखते हैं अरली प्रोब्लम है दरीफ्रेक्टिव इंड़सी इंड़स ओ दा रीफ्रेक्टिव इंड़स ओफ वार्टर इज इंड़सी दिफरेंट अब्शेरिश्टुग इड़स्पेरिमेंट हो रहा है वार्टर रीफ्रेक्टिव इंड़स निटालनी ते लिए रीफ्रेक्टिव इंड़स् नाम सुना है नहीं सुना है रिफ्रेक्टिव इंडेट्स सुना हुआ है नाम सिरभ आपने इस्टु हिंदी में सी ना हुआ है रिफ्रेक्टिव इंडेट्स इस्टु बोलते हैं अपवर्तनांट अपवर्तन वाले पाठ में पड़ाया दामने अपवर्तनांट water the refractive in that's need Allah there are or different different observation the end the refractive index of water is calculated by different observation having a values refractive industry will use 1.29 refractive index to music in Hana happening mu or value of 1.29 1.33 1.34 1.35 1.32 1.36 1.30 1.33 1.33 4.56 7.8 1.2 तो आब उसने अभी देखिए हमें उसने वेल्यू डोन डोन से दी हैं म्यू डी वेल्यू पूछी है उसने और वेल्यू दी हैं म्यू वान म्यू टू म्यू थरी यह सारी वेल्यू दी हैं और पूछा आप्सलूट मीन अब्सलूट एरर और मीन अब्सलूट एर्र टैसे आए रहा पहले उसरूट वीडैला जायर और have एरह अहां ड़ाए रहा एब्सलोट अरच रू रे रूमें से पहले रिडिंटी मेयर्ट यसके पहले रूरी ड़ू नीन पड़ें अर्छनक आप सबसे है स्पहलेसद लेड करें टल 노 प्रू पैल GREG ते say-in, said-in and read-in, और वहां से फिर आमने निटाला mean absolute error mean absolute error बाद आमने निटालना है relative error और उसे बाद आमने निटालना है percentage error तो प्यारे बच्चों यह दोनों problem आपने अपतर दें हैं यह दोनों problem मैंने hint दे दिया है लर्बर मैंने बता दिया इसके बारे में और जहां भी आप तो प्रोब्लम आती है तो आप टोमेंट सेट्सन में जाईए और अमसे पूचिए